हाई फ्रेंड्स वेल्कम टो माई यूटूब चैनल आज के वीडियो में मैं लेकर आए हूँ एक निव स्टाइल का साड़ी वैयर फ्रेंड्स लास्ट टाइम मैंने जो साड़ी वैयर का वीडियो अप्लोड की थी तो आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला था तो सोचा फिर से एक निव स्टाइल के साथ आपके सामने आ जाओ फ्रेंड्स जारा चपा चपा ना करते हूं ही जलिए रिखाते हो आप लोगों को निव स्टाइल का साड़ी हो यार फ्रेंड्स फार्ष टेफ तो आफ लोगों को पता ही होगा पेटिकोट के उफर हम साड़ी के एक राउंड घुमा देते हैं फिर उसके बाद हम लाश्ट जो एंड में लुके जो हिस्से होते हैं उसी में छोटा छोटा प्लीट बना देते हैं तो मैंने इस साड़ी में अपने की कोसिस कर देतों सारे के प्लीट आप एक हाथ में उपर उठा दीजिए और थोड़ा इसा सेख कर दीजिए फिर दूसरे हाथ में उस अप्लेट को साइज करके अपने राईट कंडे के उपर आगे के तरफ लिजिए जिस तरह से मैं स्टाइल में पहाँ पेंठें कि उसी तरह पे और आगे के जो लेंद है थोड़ा नीचे रखिए ताकि हम उसको पीछे के तरफ से राउंड करके अपने कमर पे सेट कर सकते हैं जिस तरह से मैंने आपको वीडियो भी दिखा रही हूँ अब हम उपर के प्लिट को थोड़ा सा साइज करके एक पिन टक कर लें क्यूंकि हमें पहले नीचे का प्लिट बनाना है और उसी टाइम उपर का प्लिट जैसे गिर ना जाए इसलिए हम वहाँ पे एक पिन टक कर लेंगे अब बनाते हैं हम नीचे का प्लिट फ्रेंट से करके पना इस स्टाइल में हम अपना जो नीचे का प्लिट बनाएंगे उसको राइट साइड के तरफ फैस करके हम तॉक करेंगे तो अब हम ऐक्टम से छोटा छोटा प्लीट बनाके जядदा प्लीट बनाने के कौशल्स करेंगे ताकि वो दीखने में बहुत सुन्दर लगता है और चलने के टाइम में तो और भी ज्यादा अच्छा लगता है फ्रेंड्स यह देखिए आपको अपने फ्लीट को अपने राइट साइड पे जिस साइड पे आप उपर के पल्लो को नीचे गिराए हैं उसी साइड के तरफ फैस करके अपने बेली बटम के सीधे उसको टक करना है अब अब देख रहे होंगे पीछे के साइड पे बहुत सारा इसे लटके हुए पड़े हैं उसे ऐसे ही छोड़ दीजिए क्योंकि हम उपर के प्लीट को अब साइज करेंगे और मैं इस साइड के बड़र के साइज में अपने उपर का प्लीट बना रही हूँ तो अब आप देख पा रहे होंगे कि मैंने अपने साइड के बड़र के हिसाब से अपने उपर का प्लीट बना दी और थोड़ा लूज करके अपने राइट कंदे के उपर डाल दी और वहाँ पे मैंने एक पिन टक कर लूँगी अब हम पलो के एक साइड को अपने कमर पे इस एराउंड करके पीछे में जो लूज रखे थे उसके अंदर भुसा के आगे के जो प्लीट बनाए थे उसके बीज में लगा के यहाँ पे एक पिन टक कर लेंगे जिस तरह से मैंने वीडियो में दिखा रही हूँ ठीक उसी तरह से आपको पेहना है प्लीट को पिन करते हुए आप हमेसा एक बाद याद रखे कि नीचे का सारे का सारा अंदर से लेकर आपको पिन करना है ताकि आप जितना भी नीचे ऐसे खीचोगे न वह बिल्कुल भी नहीं गिरेगा अब हम उपर का प्लीट को थोड़ा से साइज करके दोनों बडर को मिला कर हम वहाँ पे एक पिन टक कर लेंगे तो अब मैं बनके रेडी हूँ आपके सामने निव स्टाइल के साथ और आप लोगों को ये स्टाइल कैसे लगा मुझे कमेट करके जरुर बताना फ्रेंड्स यहां पर खतम होती है मेरी वीडियो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिबा कुछ जमारे उभले मेनी टाटा बाइब बाइब आन्टेक केया आई